इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन से Nearbyshare के ज़रिए कोई भी फाइल, वीडियो, फ़ोटो कुछ भी दूसरे डिवाइस में, दूसरे फ़ोन में भेजते हैं तो वो नहीं जाता है, सेंडिंग में प्रॉब्लम आती है या रिसीविंग में, यानी कि आप इस फ़ोन से इसमें कुछ सेंड कर रहे हैं तो प्रॉब्लम आती है, या फिर इस फ़ोन से इसमें कुछ भेज रहे हैं तो नहीं जाता है। तो कैसे सही करें, ध्यान से देखिए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आ, मैं अपनी फ़ाइल को ढूंढ लेता हूँ। तो मैं गैलरी में चला गया। अब मुझे ये एक Screenshot है, ये इमेज है Screenshot, तो मुझे इसे इस फ़ोन में भेजना है। तो इस पर मैंने लॉन्ग प्रेस किया, ठीक है। इसके बाद नीचे सेंड का एक ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करना है। अब बहुत से फ़ोन में ऐसा स्वाइप करने पर आपको Nearbyshare मिल जाएगा, ऐसा स्वाइप करने पर, और बहुत से फ़ोन में यहाँ पर सामने ही Nearbyshare होता है। तो ये रहा, इस पर क्लिक कर लें। तो अब यहाँ पर ये स्कैन कर रहा है दूसरे डिवाइस को, यानी इस डिवाइस को यहाँ पर स्कैन कर रहा है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, यहाँ पर पहले Nearbyshare में आ जाएं, लॉन्ग प्रेस करें और Nearbyshare पे यहाँ पर आ जाएं, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसे ऑन कर लें। ऑन करने के बाद यहाँ से एक और बार ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, हमेशा आप एवरी वन पर रखें, इसे आप एवरी वन पर रखें, ठीक है। यहाँ से डिवाइस विजिबिलिटी ऑन करें और एवरी वन पर रख लें इस तरीके से। इसके बाद आप सेटिंग्स में जाएं, यहाँ पर आप चेक कर लें visible to nearby devices on है कि नहीं, यहाँ से ऑन कर लें और एवरी वन यहाँ पर भी होना चाहिए, एक बार मेक श्योर कर लें, ठीक है। अब आप यहाँ से बैक आ जाएं और यहाँ पर आप देखेंगे ये करने के बाद आपको आपके फ़ोन का नाम शो हो जाएगा। अब इस पर क्लिक कर लें और यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन आई, ये देखिए पॉपअप आया, एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पर ये रिसीव हो जाएगा। देखिए आने लग गया है। अब बहुत से लोगों के फ़ोन में प्रॉब्लम क्या आती है, क्यों नहीं शेयर होता है, बहुत से लोग अपना ब्लूटूथ और अपना लोकेशन का ऑप्शन बंद कर देते हैं, या फिर उनका ब्लूटूथ कोई हेडफोन से कनेक्ट होता है। तो ये ध्यान रखें, Nearbyshare के लिए ब्लूटूथ और लोकेशन ज़रूरी होता है, तो आप इन दोनों को ऑन रखें। इस वजह से भी प्रॉब्लम आती है और वाईफाई भी ज़रूरत पड़ती है Nearbyshare में। तो ये सब आप ऑन रखें, इसके बाद आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी।